हिन्दू धर्म के महाकाव्यों में ऐसे कई योद्धाओं का वर्णन है जिनके पास अनेकों दिव्य अस्त्र शस्त्रों का अद्वितीय ज्ञान था। परंतु प्रश्न ये उठता है कि आखिर इनमें से कौन था जिसके पास सबसे अधिक और सर्वाधिक शक्तिशाली अस्त्र शस्त्र थे? इस प्रश्न का उत्तर जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें, क्योंकि शीर्ष स्थान पर कौन है ये जानकर आप भी हैरान हो जाएँगे। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। लक्ष्मण। लक्ष्मण जी के पास महेश्वरास्त्र, ब्रह्मास्त्र, आग्नेयास्त्र, ब्रह्मशीर, कुबेरास्त्र, वायव्यास्त्र, इंद्रास्त्र, वरुणास्त्र तथा सौरास्त्र जैसे शक्तिशाली दिव्यास्त्र थे। उनके पास वरुण देव का एक दिव्य धनुष, एक खड़ग तथा दिव्य तरकश था, जिसके बाण कभी समाप्त नहीं होते थे। लक्ष्मण जी ने जो जो अस्त्र प्रयोग किए थे और जो उनके पास थे, उन सभी का वर्णन हमने कर दिया है। इनके अतिरिक्त अधिक विवरण हमें नहीं मिला। Karna. रणभूमि में अर्जुन ने जो जो अस्त्र कौशल प्रकट किया था, वह सब Karna ने भी कर दिखाया था। इसका अर्थ है कि Karna के पास आग्नेयास्त्र, वरुणास्त्र, वायव्यास्त्र, पर्जन्यास्त्र, भौमास्त्र, अंतर्ध्यानास्त्र आदि दिव्यास्त्र थे। सूर्यपुत्र Karna ने परशुराम जी से ब्रह्मास्त्र और भार्गवास्त्र का ज्ञान लिया था। परशुराम जी से ही उन्हें विजय धनुष भी प्राप्त हुआ था। सूर्यदेव के वर स्वरूप उनका जन्म दिव्य कवच कुंडल के साथ हुआ था, परंतु देवराज इंद्र ने उनसे वह कवच और कुंडल ले लिए थे और बदले में Karna को अमोघ वासवी शक्ति प्राप्त हुई थी। उनके पास पर्जन्यास्त्र, पर्वतास्त्र, स्थूणाकर्ण, इंद्रजाल तथा नागास्त्र भी था। Karna जब महेंद्र पर्वतमाला में गए थे, तब वहां यक्षों, राक्षसों, गंधर्वों और कई देवों से भी मिले थे, जिनसे उन्होंने उनके अस्त्र प्राप्त किए थे। गुरु द्रोणाचार्य और अश्वत्थामा। भृगुवंशी परशुराम जी ने गुरु द्रोण को संपूर्ण अस्त्र प्रदान किए थे तथा संपूर्ण धनुर्वेद का भी उपदेश दिया था। अग्निवेश मुनि ने उन्हें आग्नेय अस्त्र की शिक्षा दी थी। महर्षि अगस्त्य से उन्हें ब्रह्मशीर अस्त्र का ज्ञान प्राप्त हुआ था। भगवान विष्णु जी ने वरदान स्वरूप उन्हें नारायणास्त्र दिया था। गुरु द्रोणाचार्य ब्रह्म कवच का आह्वान करना जानते थे। इनके अतिरिक्त गुरु द्रोण के पास ब्रह्मास्त्र, इंद्रास्त्र, रौद्रास्त्र, त्वष्ट्रास्त्र, वरुणास्त्र, वायव्यास्त्र, यमास्त्र भी थे। कुछ विशेष अस्त्र जैसे क्षुर, नारच, वल और विपत का भी ज्ञान उन्हें था। उनके पास गंधर्व और पर्जन्य अस्त्र जैसे शक्तिशाली दिव्यास्त्र भी थे। ब्रह्मा जी का शक्तिशाली खड़ग भी उनके पास था। महर्षि अंगिरस से उन्हें एक दिव्य धनुष भी प्राप्त हुआ था। गुरु द्रोण ने अपने पुत्र अश्वत्थामा को लगभग सभी अस्त्रों शस्त्रों का ज्ञान दिया था जो उनके पास थे, जिनका प्रयोग कर अश्वत्थामा ने कुरुक्षेत्र युद्ध में पांडव पक्ष को भारी हानि पहुंचाई थी। मेघनाद। रावण पुत्र मेघनाद, जो इंद्रजीत के नाम से भी प्रसिद्ध था, उसके पास असीम शक्तिशाली अस्त्र शस्त्र थे। सबसे शक्तिशाली अस्त्र था उसकी भ्रमित कर देने वाली तामसी माया। वरदान की वजह से उसकी माया का तोड़ भी लगभग असंभव था। मेघनाद बहुत ही शक्तिशाली और मायावी था। मेघनाद ने युवा अवस्था में दैत्यों के गुरु शुक्राचार्य की सहायता से सप्त यज्ञ किए थे और भगवान शिव के आशीर्वाद से दिव्य रथ, दिव्यास्त्र और तामसी माया प्राप्त की थी। निकुंभील यज्ञ को संपूर्ण कर लेने के बाद उसे पराजित करना असंभव हो जाता था। उसके पास ब्रह्मास्त्र, ब्रह्मशीर, नागपाश, रौद्रास्त्र, यमास्त्र, आग्नेयास्त्र, असुरास्त्र तथा अग्नि, वरुण आदि देवों के सभी मूल अस्त्र थे। कंब रामायण के अनुसार उसके पास पाशुपतास्त्र एवं नारायणास्त्र भी थे, जिसका प्रयोग उसने लक्ष्मण जी पर किया था। लंकापति रावण। रावण के पास चंद्रहास नामक तलवार थी, जो उसे भगवान शिव ने स्वयं दी थी। भगवान शिव के शक्तिशाली अस्त्र पाशुपतास्त्र और रौद्रास्त्र भी उसके पास थे। उसके पास ब्रह्मा जी का दिव्य भाला था। इनके अतिरिक्त आग्नेयास्त्र, वरुणास्त्र, मायास्त्र, सौरास्त्र, गंधर्वास्त्र, नागास्त्र, गरुड़ास्त्र, तामसास्त्र, इंद्रदेव की शक्ति, इंद्रास्त्र, व्यव्यास्त्र, ब्रह्मास्त्र, ब्रह्मशीर तथा असुरास्त्र आदि जैसे कई प्रलयंकारी अस्त्र उसके पास थे। वो चारों वेदों का ज्ञानी था। उनमें से एक उपवेद जो धनुर्वेद है, उसका उसे संपूर्ण ज्ञान था। इसका अर्थ है कि रावण सभी अस्त्र शस्त्रों में निपुण था। भगवान शिव से उसे तंत्र, मंत्र और माया का ज्ञान प्राप्त हुआ था, जिसके बल पर वह माया का उपयोग कर कई घातक मायावी अस्त्रों का निर्माण कर लेता था। रावण अपने आप में ही एक शस्त्र था, उसमें असीम शारीरिक बल था और ब्रह्मा जी का जो कवच वह धारण करता था, उसे कोई भी अस्त्र भेद नहीं पाया था, सिवाय एक अस्त्र के, जिसे श्री राम ने अंत में उस पर चलाया था। अर्जुन अर्जुन ने अग्नि देव से गांडीव धनुष, दो अक्षय तुनीर और एक अविनाशी रथ प्राप्त किया था। भगवान शिव से रौद्रास्त्र और पाशुपतास्त्र ग्रहण किए थे। उन्हें अंतर्ध्यान अस्त्र कुबेर देव से प्राप्त हुआ था। आग्नेयास्त्र, ब्रह्मशीर, क्षुर, नारच और ब्रह्मास्त्र उन्हें गुरु द्रोणाचार्य से मिले थे। इंद्रदेव से वज्रास्त्र, महेंद्रास्त्र और इंद्रास्त्र ग्रहण किए थे। यमराज ने स्वयं उन्हें अपना यमदंड तथा उसके प्रयोग की विधि का ज्ञान दिया था। इसके साथ ही यमराज ने अपनी गदा भी अर्जुन को दी थी। वरुण देव ने अर्जुन को अपना शक्तिशाली पाश, वरुण पाश दिया था। उनके पास शत्रुओं को निद्रा में डालने वाला सम्मोहनास्त्र भी था। इनके साथ उनके पास व्यव्यास्त्र, वरुणास्त्र, प्रजापति, परमेष्ठी, भौमास्त्र, पर्जन्यास्त्र, नागास्त्र और पर्वतास्त्र नाम के दिव्य अस्त्र भी थे। कुछ खास अस्त्र जैसे विशोषण, शब्द भेद, महेंद्रास्त्र, सूर्यास्त्र, त्वष्टास्त्र, माघवन, गरुड़ास्त्र, सप्तऋषि अस्त्र, गंधर्वास्त्र, स्थूणाकरणास्त्र, ज्योतिक्षा और शलभास्त्र, अंजलिका और नलिका नाम के कितने ही और दिव्यास्त्र भी थे। महाभारत के भीष्म पर्व अध्याय 121 के अनुसार शरशय्या पर लेटे हुए पितामह भीष्म ने कहा था कि Shri Krishna के अतिरिक्त अर्जुन ही तीनों लोकों में अकेले ऐसे योद्धा हैं जिनके पास त्रिदेव यानी ब्रह्मा, विष्णु और महादेव के दिव्यास्त्र हैं। उन्होंने वसु, मारुत, सिद्ध, उर्गा, राक्षस और नैरता से संबंधित सभी अस्त्र शस्त्र का ज्ञान प्राप्त किया था। अर्जुन ने युधिष्ठिर से एक अनोखा ज्ञान प्राप्त किया जिसे प्रतिस्मृति के रूप में जाना जाता है। इससे अर्जुन अगम्य आकाशीय क्षेत्रों में जाने और विभिन्न देवताओं से विभिन्न अस्त्र शस्त्रों का ज्ञान प्राप्त करने में सक्षम हो गए थे। उन्हें धनुर्विद्या की पांचों विधियों का ज्ञान था। Shri Ram, प्रभु Shri Ram के पास हमारे महाकाव्यों में वर्णित हर एक अस्त्र और शस्त्र था। वाल्मीकि रामायण के अरण्य कांड सर्ग 12 के अनुसार ऋषि अगस्त्य ने उन्हें विष्णु जी का एक धनुष, ब्रह्मा जी के दिव्य बाण, दो तुणीर जिनके बाण कभी समाप्त नहीं होते थे, इंद्रदेव की एक दिव्य तलवार और विष्णु जी का ही एक धनुष भी प्रदान किया था। ताड़का वध के उपरांत ऋषि विश्वामित्र ने उन्हें त्रिदेवों के लगभग सभी अस्त्रों और शस्त्रों का ज्ञान दे दिया था, जो इस प्रकार हैं। पहले उन्होंने Shri Ram को दंड चक्र, धर्म चक्र, काल चक्र और इंद्र चक्र नामक अस्त्र दिए। फिर विद्युत निर्मित वज्रास्त्र, शिवजी का शूल, ब्रह्मशीर, एशीक और ब्रह्मास्त्र दिए। प्रचंड मोदकी व शिखर नाम की गदाएं प्रदान की। अश्नि व पिनाक के साथ ही साथ नारायणास्त्र, आग्नेयास्त्र, वायव्यास्त्र, हैशिरास्त्र एवं क्रौच अस्त्र भी दिए। कुछ पाश भी दिए, जिनमें धर्मपाश, कालपाश एवं वरुण पाश मुख्य हैं। असुरों के द्वारा प्रयोग किए जाने वाले कंकाल, मूसल, घोर कपाल और किंकणी नामक अस्त्र भी दिए। विद्याधर के प्रधान अस्त्र खडग, मोहन, प्रस्वापन, प्रशमन, सौम्य, वर्षण, संतापन, विलापन, मादनास्त्र, गंधर्वास्त्र, मानवास्त्र, पैशाचास्त्र, तामस और अद्वितीय सोमनास्त्र दिए। मौसलास्त्र, सत्यास्त्र, असुरों का मायामय अस्त्र और भगवान सूर्य का प्रभा अस्त्र। इनके अतिरिक्त सोम देवता द्वारा प्रयोग किए जाने वाले शिशिर एवं दारुण नाम के अस्त्र भी दिए। इन सब के अलावा उनके पास सुदर्शन चक्र, पाशुपतास्त्र, वैष्णवास्त्र, ब्रह्मशीर, रौद्रास्त्र एवं इंद्रास्त्र नामक दिव्यास्त्र भी थे। इतने अस्त्र शस्त्रों का ज्ञान हमारे सनातन इतिहास में किसी मानव योद्धा को नहीं था। Shri Ram की ही तरह Shri Krishna के पास भी ब्रह्मांड में ऐसा कोई अस्त्र या शस्त्र नहीं था जो उनके पास ना हो। ना ही कोई अस्त्र उन पर कोई प्रभाव ही डाल सकता था और ना ही कोई उनसे युद्ध में जीत सकता था। Shri Ram के जिन भी अस्त्र शस्त्रों का उल्लेख हमने पहले किया, उन सभी का ज्ञान Shri Krishna को भी था।
बल्कि सुदर्शन चक्र का प्रयोग कर उन्होंने बड़े बड़े महारथियों को मार गिराया था। Shri Krishna और श्री राम में कोई भेद नहीं है, वे दोनों एक ही समान हैं। जय Shri Ram, जय Shri Krishna. आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। कृपया इसे लाइक और शेयर अवश्य करें। किसी भी प्रकार की त्रुटि के लिए आप सबसे क्षमा याचना करते हुए आपसे निवेदन है कि प्रेम पूर्वक परम पिता परमात्मा को मन में धारण करें और बोलें, वैदिक सनातन धर्म की सदा ही जय।